Hello guys, welcome back to PC wale YouTube channel. And आज की वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं AMD के ग्राफिक्स, वो भी मोबाइल फ़ोन में। मे बी आपको फ्यूचर में कुछ टाइम में जो है वो देखने को मिल जाए, आप जो पबजी मोबाइल या फिर फ्री फायर या फिर आप कॉल ऑफ ड्यूटी के गेम्स आप जो फ़ोन में खेलते हो जो, लेकिन मैं अपना ओपिनियन यहाँ पे दूंगा नहीं कि मैं मोबाइल गेमर्स को सपोर्ट करता हूँ या नहीं करता हूँ, क्योंकि मुझे वीडियो में डिसलाइक्स नहीं चाहिए। बट uh, मेरा ओपिनियन तुम समझ गए होंगे क्या होगा, बट मैं उसे बोलूँगा नहीं, लेकिन उसके पीछे लॉजिकल रीज़न है। तो यहाँ पे मेन मुद्दे पे आते हैं। सो AMD और SAMSUNG जो है उनकी जो है वो एक पार्टनरशिप हुई थी, एक स्ट्रेटेजिक पार्टनरशिप, जिसके के अंदर जो है वो AMD के ग्राफिक्स को मोबाइल प्रोसेसर्स में यूज़ करेगा SAMSUNG। तो अभी जो है वो AMD क्या कर रहा है, वो SAMSUNG के लिए RDNA based GPUs provide कर रहा है या करेगा फ्यूचर में, जब आपको एक्चुअली में मार्केट में फ़ोन्स के अंदर ही देखने को मिलेगा। अभी जो आपके नॉर्मल आपके स्नैपड्रैगन वाले जो भी qualcomm snapdragon वाले जो भी फ़ोन्स होते हैं, देखो मुझे फ़ोन के बारे में ज़्यादा डिटेल नॉलेज नहीं है, मुझे नॉलेज है बट डिटेल नहीं है। सो, जहाँ तक मुझे पता है तुम्हारे मार्केट में तीन कॉम्पिटिटर्स हैं मोबाइल मार्केट में। एक है तुम्हारा आई थिंक मीडियाटेक, एक है तुम्हारा qualcomm snapdragon और एक है तुम्हारा SAMSUNG का एक्सिनोस। वैसे तो तुम्हारा आई थिंक किरिन भी है हुआवे का, बट अगेन उसको मैं कंसिडर अभी के लिए नहीं कर रहा हूँ। नाउ ये जो है वो यहाँ पे जो बताया जा रहा है, कुछ बेंचमार्क फिगर्स जो है वो निकल के आए हैं, उसके अकॉर्डिंग स्नैपड्रैगन का जो सबसे लेटेस्ट प्रोसेसर है 865, वो जो है उसके अंदर एड्रीनो 650 नाम का GPU है, ठीक है। एड्रीनो 650 नाम का ये जो GPU है ये सब स्नैपड्रैगन 865 के अंदर आता है, यानी ये टॉप एंड का GPU है। इसको जो है वो AMD का rdna mobile chip, जिसको कि SMARTPHONES के लिए बनाया गया है, एंड ये जो है वो मेरे ख्याल से शायद SAMSUNG अपने एक्सिनोस प्रोसेसर्स के साथ प्रोवाइड करेगा। तो ये जो है ये बीट करता है, मतलब कम्प्लीटली ख़त्म कर देता है, मतलब नो कॉम्पिटिशन एड्रीनो के सबसे हाई एंड GPU को। यहाँ पे GFX बेंच के अगर तुम कुछ टेस्ट देखो तो मैनहट्टन 3.1 जो टेस्ट है उसके अंदर जो है वो फोर्टी एट परसेंट का इंक्रीज है। rdna mobile में आपको 181 FPS देखने को मिलते हैं, 181 FPS, समझ रहे हो गाइस, 100 FPS से भी ऊपर। और आजकल के फ़ोन तो आ भी रहे हैं 120 हर्ट्ज़ की स्क्रीन के साथ, तो मे भी क्या पता फ्यूचर में जो है ये 144 हर्ट्ज़ या फिर टू <laughs> मे बी 240 हर्ट्ज़ की स्क्रीन के साथ भी आए, क्या फ़र्क पड़ता है। अगर तुम यहाँ पे FPS के सिर्फ रॉ नंबर्स देखो तो 181 FPS जो कि बहुत ज़्यादा होता है। इमेजिन करो फ़ोन के अंदर 144 हर्ट्ज़ की स्क्रीन और इतने FPS अगर तुम्हें किसी एक्चुअल गेम में लाइक पबजी या फिर मे बी फ्री फायर या जो भी मोबाइल गेम्स होते हैं उनके अंदर देखने को मिल रहा है, सोचो क्या स्मूथ एक्सपीरियंस तुम्हें देखने को मिलेगा। जबकि एड्रीनो में सिर्फ मात्र 120 या 123 FPS मिल रहे हैं। अगर हम यहाँ पे एस्टेक नॉर्मल टेस्ट की बात करें तो वहाँ पे जो है वो तुम्हें 158% का इंक्रीज देखने को मिलता है rdna में, AMD के GPU में, जो AMD का मोबाइल GPU है उसमें। और यहाँ पे क्योंकि अगेन ये अभी मेरे ख्याल से सिर्फ, सिर्फ डेवलपिंग फेज में होगा, इसके अंदर उतनी अच्छी ऑप्टिमाइजेशंस नहीं होंगी। जब इसके अंदर और अच्छी सॉफ्टवेयर ऑप्टिमाइजेशन होंगी, जब ये एक्चुअली में मार्केट में लॉन्च होगा, तो तब देखो तुम्हें फिर कितना अच्छा ऑप्टिमाइजेशन देखने को मिलता है। और एस्टेक हाई टेस्ट के अंदर तुम्हें देखने को मिलते हैं 190% का इंक्रीज rdna mobile में। यानी कि तुम सोच के देखो एक बार कि एक AMD का मोबाइल चिप rdna बेस्ड क्या कमाल कर रहा है। तो मे बी SAMSUNG जो है वो अपने एक्सिनॉस जो उनके सीपीयूज होते हैं, एक्सिनॉस जो चिप्स होते हैं, मोबाइल सीपीयूज, उनके साथ मे बी AMD के rdna ग्राफिक्स को प्रोवाइड करे। तो यानी कि अगर तुम SAMSUNG फोन्स लेते हो तो मे बी तुम्हारे पास एक क्वालकॉम का एक बहुत तगड़ा कॉम्पिटिटर हो, बहुत तगड़ी चीज़ हो, क्योंकि मोबाइल मार्केट अगेन बहुत ह्यूज मार्केट है, ये हमको नहीं भूलना चाहिए। And AMD after all AMD Samsung इन सबको प्रॉफिट कमाना है। सो अगर AMD डेस्कटॉप वाली टेक्नोलॉजी को श्रिंक करके किसी तरीके से ऑप्टिमाइज करके अगर फ़ोन में तुमको अच्छे एफपीएस दे रही है तो अगेन AMD को भी मार्केट शेयर गेन होगा। इससे SAMSUNG के फ़ोन ज़्यादा बिकेंगे क्योंकि उनकी ग्राफिक्स परफॉर्मेंस नॉर्मल स्नैपड्रैगन वाले प्रोसेसर से ज़्यादा है। एंड AMD को आफ्टर ऑल रेवेन्यू मिलेगा, क्योंकि एनवीडिया एंड इंटेल के मुकाबले अगर तुम कंपेयर करोगे AMD को तो बहुत छोटी कंपनी है, बहुत छोटी। अगर मैं तुम्हें सिर्फ आइडिया दूं, अगर लीगल जो रीजंस होते हैं उनको हटा दिया जाए, अगर मान लो कोई भी ऑब्स्ट्रक्शन नहीं आती है बीच में, क्योंकि बहुत सारे लॉज होते हैं, बहुत सारे लीगल रीजंस होते हैं जिनकी वजह से आप ऐसा नहीं कर सकते, बट अगर करने दिया जाए तो अगर इंटेल या एनवीडिया का बस चले तो वो AMD को खरीद सकते हैं, मतलब उनके पास इतना पैसा है। और उसके बाद जो है वो डकार भी नहीं मारेंगे, मतलब उनको फ़र्क भी नहीं पड़ेगा कि उन्होंने AMD को खरीद लिया। पर अगेन वो लीगल रीजंस हैं, कुछ कुछ हैं जो मैं तुम्हें एक्सप्लेन नहीं कर सकता वीडियो में, क्योंकि अगेन वीडियो बहुत लंबी हो जाएगी, बट उनके पास इतना पैसा पड़ा हुआ है। इस बात की इमेजिनेशन तुम इसी बात से कर लो कि अभी हाल फिलहाल में एनवीडिया ने मेलानॉक्स नाम की एक कंपनी को सेवन बिलियन डॉलर्स कैश में खरीदा है, seven billion US dollar cash. तो AMD जैसी कंपनी के लिए मार्केट शेयर गेन करना जो है वो बहुत एक, एक उनके लिए इंपॉर्टेंट चीज़ है। एंड ये मोबाइल मार्केट में हो सकता है तुम्हें नेक्स्ट ईयर से SAMSUNG के जो हाई एंड फ्लैगशिप्स फ़ोन है उनके अंदर तुम्हें हो सकता है AMD के GPU देखने को मिले एक्सिनोस वाले CPU के साथ। तुम्हें क्या लगता है, तुम क्या पबजी या फ्री फायर जो भी गेम खेलते हो, क्या तुम 144 हर्ट्ज की स्क्रीन पे 144 प्लस FPS के साथ खेल पाओगे? क्या तुम्हें एंजॉयमेंट मिलेगा? क्या तुम इस बात से खुश हो? प्लीज़ अपने विचार कमेंट सेक्शन में बताएं। धन्यवाद, बाय, टेक केयर गाइस।